चलिए आज हम लोग आपकी कक्षा दस में अध्याय दो है, जिसमें एक कविता है धनुष भंग और जिसके रचयिता तुलसीदास जी हैं। इसके सातवें पद्यांश की व्याख्या सीखेंगे। इसके पहले हम लोगों ने छह पद्यांश को देख लिया है। तो देखिए, बार बार मैं कहता हूँ कि आ, व्याख्या हम सीखेंगे, रटेंगे बिल्कुल भी नहीं, सीखेंगे। यदि आप ध्यान से मेरी बात सुनेंगे और वीडियो को देखते रहेंगे तो आप बहुत ही आसानी से व्याख्या करना सीख जाएंगे। देखिए, तीन चीज़ें मैं बार बार कहता हूँ कि आप तीन चीज़ों पर ध्यान दीजिए। पहली चीज़ है कि ये जो शब्द आए हैं, ये जो भी शब्द आए हैं, जितने भी इसमें शब्द आए हैं, इनके अर्थ को आप ज़रूर याद कर लीजिए। अगर आपने अर्थ याद कर लिया तो आप मान के चलिए कि पंचानवे प्रतिशत आपने व्याख्या सीख ली। बस पाँच प्रतिशत में दो चीज़ें होती हैं। दूसरी चीज़ होती है कि आ, आप जो है ये जो शब्द आए हैं, कभी-कभी अपना अर्थ सीधे-सीधे दे देते हैं, कभी शब्दों को आगे पीछे करना पड़ता है, तो वो शब्दों को आप आगे पीछे करना सीख लीजिए। और तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि कभी-कभी वाक्य को पूरा करने के लिए हम थोड़ी बहुत चीज़ें अपनी तरफ से भी जोड़ते हैं। तो जो चीज़ें हम अपनी तरफ से जोड़ते हैं उस पर आप ध्यान दीजिए कि कैसे मैंने वाक्य को पूरा करने के लिए उसको जोड़ा है। ठीक है, ये तीन चीज़ें यदि आप सीख लेते हैं तो ऐसी कोई ताकत नहीं है कि आपको व्याख्या ना आए। तो चलिए, सबसे पहले हम लोग ये जो सब शब्द आए हैं इन शब्दों के अर्थ को देख लेते हैं। मंत्र, मंत्र मंत्र ही रहेगा, आपको पता है कि लोग मंत्र पढ़ते हैं। परम माने होता है बहुत या अत्यंत, लघु माने छोटा, जासु माने जिसके, बस का मतलब बस में, विधि माने होता है ब्रह्मा, हरि माने होता है विष्णु और हर माने होता है शंकर। आप कहते हैं ना हर हर महादेव, तो हर माने शंकर। सुर माने देवता, सर्व माने सभी, तो सुर सर्व मतलब सभी देवतागण। देखिए, महामत दो शब्दों से बना है। महा माने होता है विशाल, भारी, और मत माने मत वाला, तो महामत माने हो जाएगा विशाल मत वाला। गजराज मतलब हाथी, कहूँ माने कहना, बस मतलब बस में, आप कहते हैं ना मैं उसको अपने बस में कर लूँगा, तो बस माने बस में करना, कर मतलब करना। अंकुश, देखिए अंकुश एक लोहे का छोटा सा बना होता है जिससे जो महावत है वो हाथी को अपने बस में कर लेता है, तो अंकुश वही है। खर्ब माने होता है छोटा, खर्ब माने छोटा। तो देखिए, जब सारे शब्दों के अर्थ आपको मालूम हो गए तो बस इसमें कुछ भी नहीं रह गया, बस क्या आपने से जोड़ना है जरा सा देख लीजिए। देखिए, जब आप इसकी व्याख्या हेडिंग डालेंगे तो पहले अपनी तरफ से जोड़ेंगे। क्या जोड़ेंगे देखिए, प्रस्तुत पद्यांश में तुलसीदास जी कहते हैं, जब श्री रामचंद्र जी सीता स्वयंवर में रखे गए शिव धनुष को गुरु विश्वामित्र की आज्ञा लेकर तोड़ने के लिए खड़े होते हैं, तब सीता जी की माता जी उन्हें अत्यंत छोटा देखकर चिंतित हो जाती हैं। तब उनकी एक सखी उन्हें समझाते हुए कहती है, हे रानी। यहाँ तक आपको जोड़ना पड़ेगा। फिर से एक बार देख लीजिए कहाँ तक जोड़ना है। प्रस्तुत पद्यांश में तुलसीदास जी कहते हैं, जब श्री रामचंद्र जी सीता स्वयंवर में रखे गए शिव धनुष को गुरु विश्वामित्र की आज्ञा लेकर तोड़ने के लिए खड़े होते हैं, तब सीता जी की माता उन्हें अत्यंत छोटा देखकर चिंतित हो जाती हैं। तब उनकी एक सखी उन्हें समझाते हुए कहती है, हे रानी। ठीक है, यहाँ तक जोड़ना है। अब आ जाइए काव्य पर अपने। हे रानी, जिसके बस में, देखिए जासु माने जिसके बस, बस में, जिसके बस में ब्रह्मा, विष्णु, शंकर, फिर अपने जोड़े तथा सभी देवतागण हो जाते हैं। अब फिर अपने जोड़े वह मंत्र, वह मंत्र अत्यंत छोटा होता है, वह मंत्र अत्यंत छोटा होता है। फिर से एक बार इस लाइन को देखिए, जिसके बस में ब्रह्मा, विष्णु, शंकर तथा सभी देवतागण हो जाते हैं, वह मंत्र भी अत्यंत छोटा होता है। हे रानी, हे रानी, विशाल मत वाले हा, हाथी के बारे में क्या कहूँ। फिर से देखिए, हे रानी अपने जोड़ेंगे, हे रानी, महा मतलब विशाल, मत मतलब मत वाले, विशाल मत वाले हाथी के बारे में क्या कहूँ। फिर अपने जोड़े उसे भी, उसे भी महावत, इतना अपने जोड़ेंगे, उसे भी महावत अपने, अपने खर्ब छोटे से अंकुश, अंकुश के द्वारा अपने बस में कर लेता है। फिर अपने जोड़ेंगे, इसलिए हे रानी, श्री रामचंद्र जी को छोटा समझ करके चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अगर नहीं समझ में आया है तो फिर से एक बार देख लीजिए।
आ, काव्य में क्या जोड़ना है मैंने बता दिया। अब काव्य पर सीधे आ जाइए। देखिए, जिसके बस में ब्रह्मा विष्णु शंकर तथा सभी देवतागण हो जाते हैं, अपने जोड़ेंगे वह, फिर लिखेंगे वह मंत्र भी अत्यंत छोटा होता है। विशाल मत वाले हाथी के बारे में क्या कहूँ, उसे भी अपने जोड़ेंगे, उसे भी महावत अपने, उसे भी महावत अपने छोटे से, खर माने छोटे से अंकुश से बस में कर लेता है। इसलिए हे रानी, श्री रामचंद्र जी को छोटा समझकर चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और आपका जो व्याख्या है वो समाप्त हो जाएगी। ठीक है, मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। कल हम लोग एक नए पद्यांश पर चलेंगे।